14 जनवरी 2024 मकर संक्रांति का दिन है, मकर संक्रांति का त्योहार हो रहा है। दोस्तों, मकर संक्रांति पर सुबह स्नान करके गंगा में स्नान किया जाए तो बहुत ही अच्छा है। अगर नहीं कर पा रहे हैं किसी कारणवश तो अगर आपके घर में गंगा जल है, उसकी दो बूंदें अपने नहाने के जल में डाल करके उसमें आपको स्नान करना है। ब्रह्म मुहूर्त के समय आप स्नान कर ले तो बहुत ही अच्छा है। आपको किसी गरीब घर में जा कर के थोड़ा सा आपको दान दे जितनी आपकी सामर्थ्य है, और छोटे बच्चों को भी आप अवश्य रूप से भोजन करवाएं किसी गरीब गरीब परिवार के। गाय माता को भोजन खिलाना बहुत ही अनिवार्य है। और शाम के समय आपको एक रोटी पे गुड़ लगा, गुड़ रख के और थोड़ा सा तेल रख के आपको काले कुत्ते को खिलानी बहुत ही अनिवार्य है। शाम के समय जब दिन ढल जाए और सूर्यास्त हो जाए, शाम के समय आप अपने दरवाजे पर दोनों साइड में आपको मेन गेट पर दिया प्रज्वलित करना है और दिया आपके राइट हैंड साइड पर भी होगा और लेफ्ट हैंड साइड पर भी। ध्यान रहे, जब आप बाहर से घर की तरफ आ रहे हों, घर की तरफ आपका मुख हो, तब आपको दिया प्रज्वलित करना है। इससे आपके घर के कुल देवी, कुल देवता, घर के सभी देवता पितृ जो होते हैं वो बहुत ही प्रसन्न होंगे, आपको विशेष रूप से आशीर्वाद प्रदान करेंगे। आपके घर में सुख सुविधाओं की पूर्ति होगी। और रोगी काया अगर किसी के घर में है तो उसके लिए भी आप अवश्य रूप से प्रार्थना करें, उनकी काया रोग मुक्त हो जाएगी। सुबह के समय आपको सूर्यदेव भगवान को जल समर्पित करना है। जल आप लोटे में दें और उसमें आपको थोड़े से अक्षत डालने हैं, थोड़े से गुलाब के पुष्प या फिर जो भी आपके पास पुष्प हैं वो डालने हैं रेड कलर का। और उसके बाद आपको उसमें थोड़ा सा मिष्ठान डालना है, दो लौंग डाल करके आपको सूर्यदेव भगवान को जल अर्पित करना है। साथ ही अपने देवता पितरों के लिए आपको प्रार्थना करनी है और अपने घर की सुख शांति समृद्धि के लिए आपको प्रार्थना करनी है सूर्यदेव भगवान से, क्योंकि दोस्तों सूर्यदेव भगवान पूरे विश्व का, पूरे संसार का अंधकार दूर करते हैं और सभी के जीवन में नई उमंग, नई खुशियाँ लेकर के आते हैं, उजाला लेकर के आते हैं। इसीलिए आपको सूर्यदेव भगवान का पूजन जो है सबसे पहले आपको करना है। बाबा भोलेनाथ के मंदिर अवश्य रूप से जाएं, बाबा की शिवलिंग को जल समर्पित करके आएं। पांच फल पांच फूल आपको बाबा की शिवलिंग पर समर्पित करके आने हैं। एक घी का दिया आपको लगा के आना है, धूप लगा के आनी है। इन सारे उपाय को करने से आपके जीवन की सारी जो कठिनाइयाँ हैं वो समाप्त हो जाएंगी और आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ज़रूर दबाएं।